इस सामान्ने तोर पर जब कोई किसी को खास उपलब्दी प्राप्त होती है तो इसको समानित किया जाता है लेकिन आज इस कारिक्रम में मैंने आकर के देखा कि लीक से हट करके जो लोग सोचते हैं उनके उनको और उनके परिवार जनों को समानित करने का कारिक्रम भी रखा गया और इसलिए मैं संस्था के जो अध्यक्ष हैं, संस्थापक हैं स्री निलेश जी और समाज को मानवता का, दूसरों के कल्यार का जिन डोनर्स ने एक संदेश दिया है उन सब का मैं अभिनंदन करता हूँ अंगदान बास्तों में किसी भी दूसरे दान से बढ़कर है अंगदान से केवल एक व्यक्ति को ही नहीं बलकि पूरे परिवार को और पूरे समाज को नया जीवन मिलता है जीवित रहते या मृत्तू के बाद यह नश्वर सरीर या इसका कोई अंग किसी को नई जिन्दगी दे सके यह संकल्प लेने वाला व्यक्ति जीवन दाता का दर्जा पाता है हम सब लोग जानते हैं कि भारती संस्कृति वा परंपरा में अंगदान और देहदान करना कोई नई बात नहीं है अधिक से अधिक लोग अंगदान के लिए आगे भी आ रहे हैं आप सब लोग भी उसी स्रेणी में आते हैं यह जानकर अतियंत प्रसंता हुई जब बताया गया कि सूरत इस्टेंड्स अमंग दफस्ट सिटी इन गुजरात अभी तक यह संस्ता कुल मिलाकर पांच सो बैयासी लोगों की जिंदगी में परिवर्तन ला चुकी है इस संस्ता के सहयोग से अंगदान के मामले में अनेक उलेखनी कारे संबन हुए हैं मुझे विश्वास है कि आज का यह कारक्रम अंगदान के लिए लोगों को और भी प्रेरित करेगा इस कार में डोनेट लाइफ को सूरत के बिफिन संसानों और समुदायों का सहयोग भी प्राप्त हो रहा है मैं इन सभी का अभिनंदन करता हूँ और उनके द्वारा जो अच्छे कारे किये जा रहे हैं उन सब के लिए बधाई भी देता हूँ अंगदान करने वाले तथा अंगदान देहदान का संकल्प लेने वाले लोगों और उनके परिजनों का भी मैं पुना अभिनंदन करता हूँ आईए हम सब अपने स्वजनों के साथ अंगदान के बारे में बात करें और मिलकर लोगों को अंगदान के लिए प्रेरित करें निलेश जी मैं आपको और आपकी संस्ता के लिए इतना ही कहना चाहूंगा कि आप आगे बढ़ें पूरा ना केवल गुजरात आपके साथ है बलकि पूरा देश आपके साथ भड़ें धन्यवाद जैहें